क्या खरना क्या है और एक बाद आवी बोले चितनी भी जड़ चित तेरे गर में तू लेकर के बेटा रात करने वाली सादमी माला बोलता है कि मुझे पसंद है मुझे बहुत पसंद है कि मुझे बहुत पसंद है इसनकर देने के लिए cama के ब्यास प्यास कई बोलता है राग को न च्याग में रसे न भूग में रसे सिर्व संग्र में और दर्शन में रसे। राग का ये रिजल्ट में को कि संग्र और दर्शन दो ही केटेगरी में राग न च्याग न भूग। क्या करेंगे। द्वग्मान मावीन ने अंतिम देशना में गउत्म स्वामि गोविजा देव सर्मा ब्रामन के वाक्रति बोच करने के दियेगे राज क्या हो सकता है मैं बात बता ना चाहता हूं आपको देव सर्मा के पास पचास हजार किवन नानी का गुरु गया है आज तक इसको दिक्सादी उन सभी को किवन नान मिला इससी ताकात वाला गुरु देव सर्मा को गौंकर निकाग देव सर्मा बग्मान मावीन ने चाड़ू देशना में तेरे पास मुझे बेजा है सयम जिवन जैसा इस दुनिया में कोई जिवन नहीं है बग्मान आपकी बात बराबरे मगर मैं नहीं लेना चाहता हूँ कारण ये जो मेरी पत्नी है इनके सरीर पर इतना रागे इतना रागे इतना रागे में स्वत नहीं सत्वां के में नमीरा जिवन चल सकता है खै जीवन में पहली बार पटाजार किबल नानी के गुरू कि इसको प्रदिबोच करने में फेल हुए राप्टे कारण और दोवतम समी निकले घर से बार वो देव शर्मा दोवतम समी को रास्ते पे रखने के लिए साथ में चला और गुज्रा की में नदेश भाई जिल को बार्षा केते बार्षा का थोड़ा नीचा था और जल्दी से जाने में तक्तर लगी यहांसे जोर से शर्व फट गया अब की बासर मदब ब्रेन हैंबरेज हो गया और उसी टाइम हो देवी शर्मा शान्त हो गया जिवन खतम हो गया राग का नतीज आप देखना चाहते हो पचास जार किवन नानी के गुरू पांच जार नान के माली अपनी आखों के सामने दो मिनित के पेले जिसको बुला दा भुगवान महमी का सिश्य बंजा खतम विदिखा सिर्फ उप्योग रखा के देव शर्मा मर के गया कहां कोई देव गती में गया मेरे जैसा पचास जार किवन नानी का गुरू नानी की बाज़ू में था सगती में गया कहां गया देख तोनू राग का ये अंजाम और गौत्वों समीद है इतना ही देखा देव शर्मा ने पत्नी फर्नो अतीशे राग भगमान मावीर साचा सयम साचू बदूत साचू तमारी वाज़ पन साची तमारी वाणी पन साची संदार खराब शे बाग साची राग का ये मैथेमेटिक समल लेना जहां आसकती वहां उत्पत्ती जहां आसकती वहां आपकी उत्पत्ती सोच के राग झाल झाल